हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो रोज़ की तरह लेकर आए हैं छोटे छोटे से ऐसे kitchen tips शेयर करने वाले हैं जो आपके लाइफ में काफ़ी काम आसान कर देगा, साथ में समय की बचत होगी। तो चलिए ना ज़्यादा बातें करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का मेरा फर्स्ट आइडिया है दोस्तों, वो है लोहे के तावे को क्लीन करने को लेकर। देखिए लोहे का तवा हमारा इतना ना देख देख सकते हैं कितना गंदा लग रहा है। जैसे कि अगर तेल वाला पराठा, अगर कोई सामान हम बनाते हैं तेल वाले, तो एकदम से तावा एकदम से ख़राब हो जाता है, पूरा गंदा हो जाता है। तो आज इजली हम नॉर्मल साफ़ करने के लिए बताएंगे, वो भी नमक से। तो यहाँ पे हम नमक ले लिए हैं, जो डेली यूज़ में हम लोग खाते हैं नमक, और ले लेना है एक नींबू हम ले लिए हैं। अगर नींबू है तो लीजिए, नहीं तो विनेगर है तो विनेगर ले लीजिए। और इस तरीके से गरम तवे पे ही नींबू और नमक में हमें चलाना है बढ़िया से। और ये देखिए बहुत ही अच्छा से साफ़ हो जाता है, एकदम से क्लीन हो जाएगा चकाचक से। गर्मा गर्म तवे पे इस तरीके से रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए और रगड़ते रगड़ते इसको हमें साफ़ कर लेना है। तो थोड़ा देर के लिए हम छोड़ दिए थे और यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दिए हैं ताकि तवा मेरा हल्का ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद यहाँ पे स्क्रबर लिए हैं और स्क्रबर से इस तरीके से अच्छे से साफ़ कर लेना है। देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से साफ़ हो गया है दोस्तों। ये देखिए जितना भी गंदगी, चिकनाई, तेल वगैरह का लगा हुआ था सारा निकल गया है। और ये जो तावा इस तरीके से साफ़ करिएगा ना तो इस पर रोटी भी बनाइएगा तो एकदम से रोटी चिपकेगा नहीं, एकदम सर से पलटाएगा रोटी। बहुत ही अच्छा टिप्स है दोस्तों, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, यहाँ पे लाइटर को लेकर और चाकू को हम साफ़ करने वाले हैं। देखिए धूल मिट्टी पड़ा रहता है, जंक लगा रहता है, तो एल्युमिनियम फॉइल से इस तरीके से हम साफ़ कर रहे हैं लाइटर को। जितना भी जंक लगा होगा, धूल मिट्टी, तो सारा ख़त्म हो जाएगा, साफ़ हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए चाकू को भी इस तरीके से हमें एल्युमिनियम फॉइल से साफ़ कर लेना है। तो चाकू को साफ़ करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, दो फ़ायदा होगा। एक तो जंक वगैरह धूल मिट्टी पड़ा होगा वो साफ़ हो जाएगा, और दूसरा क्या है कि दूसरा हमारा धार भी सार्क हो जाएगा। अगर धार नहीं है, धार अगर ख़त्म हो गया, धार पजाने के लिए हम लोग जाते हैं मार्केट में पजवाते हैं, तो धार भी बहुत ही अच्छा से लग जाता है एल्युमिनियम फॉइल से। ये देखिए बहुत ही अच्छा से धार भी लग गया है और जितना भी जंक वगैरह लगा है, गंदगी लगा है, सारा साफ़ हो गया है, क्लीन हो गया है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, बरसात के टाइम में माचिस हम लोग रखते हैं तो देखे होंगे ना कि बरसात के टाइम में सीढ़न की वजह से हमारा माचिस मेहरा जाता है और जल्दी से जलता नहीं है। तो जब भी माचिस सीढ़न हो गया है तो इस तरीके से चावल डाल के रखिएगा, तो जितना भी माचिस में सीढ़न है सब चावल एब्जॉर्ब कर लेगा और माचिस एकदम से जल्दी से जलेगा। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया यहाँ पे एक हम बेकार प्लास्टिक ले लिए हैं और इस प्लास्टिक से हम बनाने वाले हैं खूब बढ़िया सा एक बताएंगे दोस्तों टिप्स। तो यहाँ पे पूरा देखते रहिए। तो इस तरीके से दोनों तरफ से हमें काट देना है। काटने के बाद अब हमें थोड़ा सा चौड़ाई में इसे कट कर लेना है प्लास्टिक को। ये देखिए अपने अंदाज में कट करिएगा। तो यहाँ पे देखिए एक प्लास्टिक हम लिए हैं, अगर दो प्लास्टिक रहता तो बहुत ही अच्छा होता, लेकिन मेरे पास एक ही था। और अब हमें क्या करना है कि इसे फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करने के बाद इसे हमें पतले पतले से कट कर लेना है बढ़िया से। इस तरीके से देखिए एकदम से पतला पतला सा कट कर लेना है, जैसे कि हम लोग झालर जैसा कट करना है। तो चलिए सारे को हम बढ़िया से कट कर ले रहे हैं और कट करने के बाद आप लोगों को हम दिखाते हैं कि इसे हम क्या बनाने वाले हैं। तो ये हम बना रहे हैं घर के लिए बहुत ही बढ़िया सा ऑर्गेनाइजर। तो बहुत ही बढ़िया सा ऑर्गेनाइजर बना रहे हैं दोस्तों, ये देखिए। तो इसी तरीके से तीनों प्लास्टिक को हमें काट लेना है। तो यहाँ पे हम काट लिए हैं और काटने के बाद अब हमें चाहिए कोई भी डंडा हो या पाइप हो ले लीजिए और इसमें हमें लपेट के और इस तरीके से देखिए बना लेना है। तो दोस्तों अगर आप लोग ये चीज़ जो बनाए होंगे प्लास्टिक का तो आप लोग समझ गए होंगे, नहीं बनाए होंगे तो पूरा वीडियो देखिएगा। और थोड़ा सा मेरा आवाज़ ख़राब है तो सॉरी इसके लिए। ये देखिए इस तरीके से हमें ये पाइप में ना हमें लपेट लेना है और लपेटने के बाद ये मेरा बनकर होगा, हो जाएगा तैयार। और यहाँ पे हम क्या करेंगे लास्ट में ना लपेटने के बाद कि ला, लास्ट में या तो टेप है तो चिपका दीजिए, नहीं तो इसे बांध दीजिए बढ़िया से कोई धागा एक लेकर और इसे बांध देना है। तो ये मेरा देखिए बहुत ही बढ़िया सा ये बनकर हो गया है तैयार। तो ये दोस्तों हम बनाए हैं क्या ऑर्गेनाइजर, तो ये बनाए हैं अपने घर में, जैसे कि ऊंचाई पे हमारा फ़ोटो फ्रेम होता है या झाले पड़े रहते हैं, जाले पड़े रहते हैं, मकड़ी जाले लगाए रहते हैं, उसको झाड़ने के लिए या इस तरीके से देखिए बहुत ही अच्छा ये मेरा ऑर्गेनाइजर बनकर हो गया है तैयार। ये देखिए इस तरीके से झाले हटाइए, गंदगी हटाइए। तो है ना दोस्तों कमाल का आइडिया, बहुत ही अच्छा ये हमारा जुगाड़ बन गया है। तो आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों एक्सपायरी मेडिसिन को लेकर। आज एक्सपायरी मेडिसिन का बहुत ही कमाल का आइडिया बताने वाले हैं। तो दो हम टैबलेट ले लिए हैं और इसको हम खलबट्टे में पाउडर बना लेना है। और पाउडर बनाने के बाद हमें क्या करना है कि यहाँ पे हम थोड़ा सा गेहूं का आटा ले लिए हैं और इस आटे में हमें मिला लेना है। और मिलाने के बाद इसे हमें थोड़ा सा हल्का पानी डालते हुए इसे डो के रूप में तैयार कर लेना है। और डो के रूप में तैयार करके इसको छोटे-छोटे से हम बॉल्स बना लेंगे और इसे हम कहाँ यूज़ करने वाले हैं, चलिए दोस्तों आप लोगों को बताते हैं।
जैसे कि इस तरीके से देखिए, हम अगर ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हैं तो बना के और यहाँ पे तीन हम इसमें दो तीन बॉल्स बना लेंगे इस तरीके से। और बनाने के बाद इसे हम यूज़ करने वाले हैं अपने सिलेंडर टंकी में। जैसा कि सिलेंडर गैस हमारा होता है, देखे होंगे कि इसके नीचे जो तीन चार होल दिए रहते हैं ना, इसमें कॉकरोच वगैरह, छिपकली, कान खजूरी ये सब छिप के ना बैठे रहते हैं। तो इस तरीके से सिलेंडर में ये जो हम बनाए हैं मेडिसन, एक्सपायरी मेडिसिन का, इसमें डाल दीजिए। तो जितना भी अगर छिप के बैठे होंगे कॉकरोच वगैरह, कान खजूरे घर में ना, तो सारे भाग जाएंगे। तो है ना दोस्तों कमाल का आइडिया एक्सपायरी मेडिसिन का यूज।
तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और न्यू है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरीके से मैं न्यू न्यू टिप्स वाला वीडियो लाती रहूंगी। तब तक के लिए बाय बाय।